भविष्य में बिजनेस करने के सक्सेस मंत्र, ऐसा गेम प्लान है, जिसके द्वारा आप इस अस्पष्टता, अस्थिरता व जटिलताओं वाले युग में भी, जहां प्रत्येक व्यापार व नेतृत्व नई व अप्रत्याशित चुनौतियों का सामना कर रहा है, सफलता हासिल कर सकते हैं। विश्व प्रसिद्ध मैनेजमेंट गुरु रामचरण ने विश्व भर की कंपनियों व प्रमुखों के साथ काम करने से मिले अगाध अनुभव द्वारा आपकी सहायता हेतु कुछ जांचे परखे व्यवहारिक नियम बनाए हैं। फील्ड सर्कल ऐसी अंतर्दृष्टि व सूक्ष्म दृष्टि तीक्ष्णता का निर्माण करें, जिससे आप इन शक्तियों को किसी भी अन्य व्यक्ति से पहले पहचान सकें, विशेष रूप से उन लोगों की पहचान करें, जो परिवर्तन के उत्प्रेरक बनकर कंपनी या उद्योग में आद्योपांत बदलाव लाने वाले हों। फील्ड सर्कल अनिश्चितता में अवसर को देखने की मानसिकता बनाएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। सर्कल अपनी कंपनी के विकास में अवरोध पैदा करने वाली बाधाओं को दूर करें। फील्ड सर्कल ये समझे कि कब आगे बढ़ना है और कब अल्पावधिक व दीर्घावधिक संतुलन बनाए रखना है। फील्ड सर्कल लोगों, प्राथमिकताओं, निर्णायक शक्तियों, बजट व पूंजीगत बंटवारे तथा बाजार के नवीनतम हालात दर्शाने वाले संकेतकों के बीच सामंजस्य बैठाकर अपनी संस्था को दक्ष व प्रगतिशील बनाएं। कुल मिलाकर ये पुस्तक आपके सामने स्पष्ट व सीधी चुनौती रखती है कि या तो आप वृद्धिशील लाभ या सुरक्षात्मक रहते हुए विरासती जगत में शामिल रहें या आक्रामक होते हुए अपनी एक नई दुनिया बनाएं और पारंपरिक खिलाड़ियों को पीछे छोड़ते हुए तेजी से आगे बढ़ जाएं। सक्सेस मंत्र। इंसान अपने सपनों या लक्ष्यों को पूरा करने के लिए सफल होने की उम्मीद रखता है। वह जीवन में कामयाबी हासिल करना चाहता है, ताकि दुनिया को दिखा सके कि वह किसी से कम नहीं है। हालांकि कामयाबी हासिल करने का सही मार्ग पता न होने के कारण उनके लिए सफलता पाना मुश्किल होता है। लेकिन दृढ़ संकल्प और कड़ी मेहनत करके हर मुकाम हासिल किया जा सकता है। कामयाबी यूं ही हासिल नहीं होती, इसके लिए कुछ नियमों का पालन करना चाहिए। इन नियमों को अपनी आदत बना लें ताकि कामयाबी की ऊंचाइयों को छू सकें। यहाँ कामयाबी हासिल करने के कुछ आदर्श तरीके बताए जा रहे हैं, जिन्हें जीवन में आदत की तरह अपना लें। किसी भी काम में सफलता के लिए जरूरी है कि समय की इज्जत करें। समय के पाबंद रहें। किसी काम में लेटलतीफी आपको हमेशा नुकसान पहुंचाती है। देरी से किया गया काम कामयाबी की राह को मुश्किल बना देता है। इसलिए समय के पाबंद रहना सीखें। आप तब तक कोई काम बेहतर तरीके से नहीं कर सकते, जब तक आपको खुद पर विश्वास नहीं होगा। आत्मविश्वास होना चाहिए कि आप बेहद मजबूत हैं। खुद को किसी से कम न समझें, बल्कि अपने आप को बेहतर समझें।
गलतियों को स्वीकार करना ही कामयाबी की ओर कदम रखना है। गलतियों को समझने से नई सीख मिलती है ताकि दोबारा उस गलती से बचा जा सके और कामयाबी का मुकाम आसानी से हासिल किया जा सके। समय या मौके का इंतजार न करें, खुद से मौका तलाशें। जो करना है उसकी योजना बनाकर काम शुरू कर दें। इस बात का इंतजार न करें कि अच्छा समय आएगा तब ये काम किया जाएगा। ऐसे हाथ से समय निकल जाएगा और आप पिछड़ते चले जाएंगे। कामयाबी हासिल करने के लिए हमेशा खुद को सीखने के चरण में रखें। सदैव कुछ न कुछ सीखते रहें। कोई भी कुछ सिखाए तो उसे समझें। किताबों, टीवी, इंटरनेट किसी भी माध्यम से जो भी ज्ञान अर्जित कर सकते हैं, करना चाहिए। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे इस YouTube channel Rich Vaanee को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने परिवार मित्रों के साथ जरूर शेयर करिए। भविष्य में आप और किस टॉपिक पर वीडियो देखना सुनना चाहते हैं उसके लिए कमेंट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.